नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं बॉल वॉल्ट एसेंट इस एप्लीकेशन के बारे में या फिर कीजिए इस गेम के बारे में। दोस्तों बॉल वॉल्ट एसेंट इस गेम से रिलेटेड हम दो टॉपिक्स कवर करेंगे इस वीडियो में। वैसे तो दोस्तों सारी टॉपिक्स यानी कि सारी जानकारी जानेंगे हम इस वीडियो में। खास करके दोस्तों इस एप्लीकेशन के विड्रॉल के बारे में जानकारी मैं आपको बताऊंगा, सारी रियल जानकारी बताऊंगा दोस्तों विड्रॉल के बारे में, ठीक है। एंड ये एप्लीकेशन रियल है या फिर fake है, इसके बारे में भी दोस्तों रियल जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बाकी आ, सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी दोस्तों, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो इस एप्लीकेशन में हमें गेम इतना बढ़िया देखने को मिल जाता है ना कि भाई मज़ा ही आ जाता है। जी हाँ दोस्तों, गेम यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है, तो आप लोगों को गेम में मज़ा आ जाएगा और गेम खेलते खेलते दोस्तों इस एप्लीकेशन में अर्निंग होती है। अभी देखो एक सौ साठ रुपये अर्निंग यहाँ पर मेरे को हो चुकी है लेवल कंप्लीट होने के बाद में, और इसी तरीके से मैं लेवल कंप्लीट करता जाऊँगा दोस्तों तो मुझे अर्निंग होती जाएगी। ओके, तो ज़्यादा मैं इसमें टाइम वेस्ट नहीं करूँगा दोस्तों गेम खेलने में, मेन बात कर लेते हैं। तो दोस्तों मेरी पाँच मिनट में अर्निंग हो चुकी है इस एप्लीकेशन में बाईस सौ दो रुपये, यानी कि दो हज़ार दो सौ दो रुपये। सो मैं अर्निंग पे क्लिक करूँगा दोस्तों। अर्निंग पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर हमें ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। देखो हमें पहले तो बारह हज़ार रुपये कमाने होंगे इस एप्लीकेशन में, तो हम लोग विड्रॉ लगा सकते हैं। उससे ज़्यादा का विड्रॉ लगाना है तो चौबीस हज़ार का विड्रॉ लगा सकते हैं। यानी कि दोस्तों बारह हज़ार का मिनिमम विड्रॉ लिमिट है इस एप्लीकेशन में। और हम लोग यहाँ क्लिक करेंगे दोस्तों please enter your withdrawal account पे, तो हम लोग यहाँ पर अकाउंट डिटेल्स फिल कर सकते हैं दोस्तों। पेपाल का फिल करना है आप लोगों को विड्रॉल डिटेल दोस्तों, तो पेपाल का फिल कर सकते हो या फिर दूसरे विड्रॉल मेथड का फिल कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पर हमें अपना फुल नेम डालना है और यहाँ पर अकाउंट डाल देना है, फिर सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद दोस्तों अभी हम लोग कैश आउट पे क्लिक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर अभी दोस्तों ये दिखा रहा है कि भाई not enough coupons, यानी कि दोस्तों मिनिमम विड्रॉल लिमिट हमारा फिलहाल कंप्लीट नहीं हुआ है। हमें मिनिमम बारह हज़ार रुपये कमाने ही होंगे तब जाकर हम विड्रॉ लगा सकते हैं। चलिए यहाँ तक तो ठीक है दोस्तों, कब विड्रॉ लगा सकते हैं, कैसे लगाना है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं विड्रॉल के लिए, वो तो हमने बात कर ली। लेकिन अभी बात करते हैं दोस्तों कि भाई यहाँ से कोई फ़ायदा होगा कि नहीं हम लोगों को, हम अर्निंग करेंगे इस एप्लीकेशन में, गेम खेलेंगे तो हमें कोई फ़ायदा होगा कि नहीं, ये पेमेंट वगैरह हम लोगों को मिलेगा कि नहीं। तो जी नहीं दोस्तों, ये आप लोगों को पेमेंट नहीं मिलने वाला है। देखो इसमें दो चीज़ें होगी। पहले तो ये होगा कि भाई आपका मिनिमम विड्रॉ लिमिट कंप्लीट ही नहीं होगा इस एप्लीकेशन में। मिनिमम विड्रॉ लिमिट कंप्लीट होने से पहले आप लोग एप्लीकेशन में परेशान होकर के एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देंगे, पहली चीज़ ये हो सकती है। दूसरी चीज़ ये होगी दोस्तों कि भाई आप लोग विड्रॉ भी लगा पाते हैं, यानी कि मिनिमम विड्रॉ लिमिट कंप्लीट भी कर पाते हैं और विड्रॉल के लिए अप्लाई करते हैं दोस्तों, तो भाई पेमेंट आप लोगों को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, पेमेंट मिलने वाला नहीं है। तो ये एप्लीकेशन दोस्तों रियल नहीं है। अगर पेमेंट नहीं दे रहा है तो भाई ये एप्लीकेशन रियल नहीं है, ये एप्लीकेशन fake है।
तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ए टू जेड जानकारी बता दी है, ठीक है। विड्रॉल के बारे में भी जानकारी बता दी, पेमेंट देगा कि नहीं एप्लीकेशन उसके बारे में भी बता दिया, और एप्लीकेशन रियल है या फिर fake है वो तो आपको पता चल ही गया है। बाकी टोटल जानकारी आप लोगों को इस एप्लीकेशन के बारे में, इस गेम के बारे में मिल गई है दोस्तों। और जो रियलिटी दोस्तों, जो रियल जानकारी है वो आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मिली है, जो कि दोस्तों आप लोगों को जानकारी काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाली है दोस्तों। ओके, अब दोस्तों आप लोगों को रियल और अच्छे अर्निंग ऐप्स चाहिए तो वो आपको कहाँ पर मिलेंगे दोस्तों? ये अर्निंग ऐप तो मतलब ये ऐप तो fake है दोस्तों, गेम तो fake है ये, लेकिन आप लोगों को अच्छे अर्निंग ऐप कहाँ पर मिलेंगे तो हमारे व्हाट्सएप चैनल पर मिल जाएंगे। इसको आप लोग दोस्तों ज्वाइन कर लीजिए। मैं समय समय पर अच्छे ऐप यहाँ पर शेयर करता रहता हूँ, पेमेंट प्रूफ वगैरह सारा कुछ शेयर करता रहता हूँ यहाँ पर, तो इसको ज्वाइन कर लीजिए, लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों। साथ ही दोस्तों टेलीग्राम चैनल की भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों, ज्वाइन नहीं किया है तो।